आरेकुष्णा श्रीमत भागवत्तम प्रत्म्सकंद दस्वाध्य योग सांख्या पूर इस आध्यात्मिक्यान में प्रविश करने से पहले गुरू और गारंग से कुपा क्याशना करते हुए मंगना सरन करेंगे ताकि हम जो अध्यान कर रहे हैं उसका पूरा पुरा लाव पराप्त हो सके जो कि है क्रिस्न प्रेम की कापकी ओम नम भगवते वासु दिवाया ओम नम भगवते वासु दिवाया ओम नम भगवते वासु दिवाया ओम ज्ञान तिमरंदस्या ज्ञान जना शराखया चक्षरुन मेलितम्येना तस्मय श्री गुरुवे नमहा श्री सेतन्यामनो भेष्टं स्थापितम्येन भूतले स्वयं रूपह कदामहयं ददातिष्वपदांतिकं नारायनम नमस्कृत्या नरंचैवनरोत्तमं दैवीं सरस्वतें ध्यासं ततो जाय मुधी रये नष्ट प्राईशु भद्रेशु निट्यं भागवत सिवयाँ भगवती उस्ताम श्लोके भस्तिर भवतिनेश्खिके पंचतत्वात्मकं क्रेश्ण भक्तरूपद्वरूपकं भत्तावतार भत्ताथ्यं नमानि भक्तशक्तिकं हे क्रिश्ण करुना सिंधु दीन बंधूज दस्तति गोपेश गोपिका कंताउ श्रिदाधा कांत नमोस्तुते तप्तकांचनम गारंगी श्रिदेविंदावनेश्वरी व्रिश्रिभानो सूति देवी प्रणमामी हरी श्रिदेव वंशाकल्पतरूप्यस्या क्रिपासिंधूप्यवच्या प्तितानाम पावनेप्यो वैस्नवेभ्यो नमो नमः जयश्रिक्रिष्ण सैतन्या प्रभूनित्यानन्दा श्रियत्वेत्गधाध्धार श्रिवासदी गवरभक्त विल्ना हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण क्रिष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे श्रीमत थागवत्तं प्रथंसकंट दस्वा अध्याय जिसका श्री शक है द्वारिता के लिए भगवान स्रीक्रिष्ण का प्रस्थान जिसा कि हम जानते हैं कि महाबारत का युद्ध समाफ्त हो गया उसके उपरां तर भगवान स्रीक्रिष्ण अभी तक हस्तना पुर्मे ही है और जब युद्धिस्टर महराज को बहुत शोक हो रहा था अपने संबन्वियों की नित्यों का इसलिए वो भीष्ण पितामा पहले उन्होंने खुद समझाया बहुत लेकिन क्योंकि जिस्टर महराज समझ नहीं रहे थे इसलिए वो उन्हें भीष्ण पितामा के पास लेके गए और उन्हें बहुत बहुत वहाँ पर ज्यान का प्रश्चन सुना अभीष्ण पितामा के द्वारा उसके बाद वो पुना हस्तिनापूर में आई गांधारी और दित्राश्टर को संत्वना दी उसके बाद शोनित मुनी ने एक प्रश्चन पूछा पुद्कोर स्वामी से कि पहले श्रोक में हत्वा सरिक्त प्रिधात स्वाइनों युदिष्टिरो धैर्म भेतां वरिष्चह सहान जय प्रत्यवा रुच्थ भोजनां कथम प्रवित्त की मकार शित्त की जब उन समझ आतितायों को शक्तों का वज़ करने के बाद जब वो जानती थे वो सब आतिताय हैं और उनका सब संपत्ती ले लेना चाहते हैं तो धर्म राज जुदिष्चह ने कि वो धर्म का पालं करने वालों में सबसे ज़्यद्ध थे उनके भायों ने कैसे उस राज्य को स्रिकार किया और उसके उक्षप्रांट उन्होंने किस प्रका से वहाँ पर इस प्रका का प्रेशने करने की बाती लिए उन्होंने इस राज्या को सुएकार किया और अब युदिस्व महराज ने किस चक्का से शासन किया उसके विश्वन बता रहे सुद्को स्वामी जिसा कि हमने कल पढ़ा अर्थाद जब उन्होंने भीश्वन पितामा के वाक्षियों को सुना और वही बाद जब भवाद से खुष्वन अश्वत ने उन्हें रिपीट करके बसाई तो फिर उनके अंदर विज्ञान उत्पन हुआ प्रवित्त विज्ञान विदू तविद ब्रह्मा उसारे उनका ब्रह्म क्या था विज्ञान क्या है कि एजग़ट इशवत से आदेन रढ़ीन है इश्वी कि सब कुष्षक करते हैं और इसकी ज्यानमें विदू तविद ब्रह्मा भाम जो उनका भाम था कि मैं ही कारण हुं इन सक्के अज्ञान जैँ ने चला जया और उसकी अजित आश्रय वह इंद्र की तहा इस प्रित्वी पर शासन करने लगे जिसके आदार पर जित आश्रय अजित का मतलब होता है भगवान स्वी कृष्ण जिसको कोई नहीं रीच सकता मतलब राजा अजित आश्रय थे और परिध्युपांतम अनुजानुवर्द थे और सारे उनके भावी जो थे वो उनहीं राजा के आश्रय थे मतलब कितना सुन्दर शासन है सब कुछ कृष्ण की डिरेक्शन्स में हो रहा है तो क्यों नहीं सुन्दर होगा तो केसा शासन की और वो कितना सुन्दर राज्य कर रहे थे इसको इनकी सुन्दर राज्य को इस तरह के वार्नन कर रहे हैं आज की चोप में देखिए कि तो मेरे साथ साथ उस्यारम की से कामं ववर्ष पर्षण्या सर्वकामत् दुघामही शिशिष्चुस्मः रजान्गावा पयसोदस्वतिर्मुधां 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 कामं ववर्ष पर्षण्या कामं मतब आवश्यक वस्तु जितनी आपको इच्छा होती थी ववर्ष यानि वर्ष पर्षण्या मतब उतनी ही जितनी प्रजा को जितना आवश्यक होता था जल जितनी जल की इच्छा होती थी जितनी वर्षा की इच्छा होती थी उतनी नहीं कभी आजिक वाशा होती तितना बड़ा है उस लोगों के वहाँ पहला कम वश्म नाए भीरत्ता उख देना बड़ाटी तो आक ज़का करें वाशा होती ही नहीं है आ अधिकशे के लो फ्रह नहीं होती है जलगों को प्रॉई ही नहीं होता है और क्यों उसका कारण का थे कि वहश्या होती नहीं है वासतों में जेतनी आवश्यक होती हैं उतनी वहश्या अगे होना तो अभी जेतना अन उपुचता है उसे दस गुना अधिक अन उपुचता है और अगर यग्योप यसे बागा सरे कुष्ण amazonKI spricht EBria कहते हैं कि यग्या rdh यजए से अना जुत्पन होता है यजए से वह धाया सकते हैं यदि सारे जीव में संकीतन यजए करेना तो उससे तो सोग हुना अधिक भल उपर सकते हैं गास आसकती है गास खाएगी बहुत ज्यादा गास चाहेंगी तो अना जयदा उत्पन होगा बहुत बहुत आनंद उत्पन हो जाएगा। ये आनंद का समाचार दे रहे हैं कि वहरह उतनी होते थी जितने कि आवशक हो जो रही है तो इसका जह मतलब है कि सर्वकाम दुगाम ही सर्वकाम जितने भी इच्छा प्रतीग वस्तु जिसकी आवशक्ता होती थी दुगाम सब उत्पन करने वाली मही अब क्योंकि वश्त इतनी अच्छी होती थी जितनी इच्छा इतनी आवशक्ता होती थी उतनी वश्त प्रत्वी सारी की सारी सुक सामगरियां दे थी मनुष्य को पशु को पकशी को कीड़े तक कीड़े मकुरों को तक हर एक परियाप्त मातरा में उनकी आमश्यक वस्तुएं प्राप्त होती थी और इतना सुन्दर शासन था उनका आज कर सो क्या होता है मनुष्य को पीने के लिए पानी तक मिलता नहीं मनब एक सवच पानी पीने के लिए भी आज का मनश्य जो है उनको क्या करना पड़ता है य।ुटिलिटी स्टोर से बोटल में पैक पानी लाना पर साथ पहले ऐसा नहीं होता था मतब पहले नदियों का पानी इतना शुद्ध होता था और इतना इसली लिए वहां पर हर किसी को प्राप्त होता था आज तो यदि पानी भी लेना होता है तो पेसों पढ़ लेना होता है हवा दिलेनी होती हैं तो उसके लिए भी पैसे देने जैसे मैं सब लोग एंग मर्निंग में पार्क में वाक करने जाते तो उसके लिए भी आपको PEMIT करनी पढ़ती है क्योंकि आज ये सब प्राक्रतिक उत्पन जो है न वो आनाबंद हो गई है के वलाज जगा पर देखिए सैट्रीज हैं सैट्री उसे इतना धुआ होता है इतना पॉजिशन होता है इसलिए मनुष्य का स्वास्त भी गड़ गया है और कितना अभी ही इतना बुरा समय आ गया अब मैं जाने आगे क्या होगा लोकिन पहले क्या होता था यहां पर एधिष्ट नहीं में बता रहे है उनका राज़य कैसा था कामव वर्षपर जहनी जितने इच्छा होती थी उतनी वर्ष़ा होती थी और सःवय कामभगा मनी और गट्री साप कुछ हर एक वर्ष्ट्व परियाप मात्रा में दे रहे थी, हर एक वर्सु जिसकी इच्छा होते थी, अब जैसे हम जो भी वर्सु हैं, यूज करते हैं, जिसे कपड़ा है, लोहा है, लक्ली है, फल है, अनाज है, हर वर्सु प्रित्री से ही करती है, तो प्रित्री इतने संसुष्ट थी, कि हर एक वर् प्रत्री से कुछ भी हम उपश नहीं हो पाई है क्योंकि वाइशा ही सही नहीं होती उसका कारण क्या राज्या जो होते हैं शासक जो है वही पवित्र राज्या नहीं होते हैं किस जासे हम इस मुझकों ज्यादा आज क्योंतो अlect्री मिलती हैं भोजन के लीए कितने सारे लोग होते हैं जो भूजन के लिए तरफ रहे होते हैं अब देखें आगे क्या किएते हैं कि सिशिश्चुस्मः व्रजान गावा सिशिश्चुस्मः का मचब होता है वो भरी रेती थी व्रजान चरागाउं जहाँ पर गाई चरती है जहाँ पर गाए गास खारी होती तो वो क्या थी पयाशन उद्ध पयाशन पांड़्ट स्वति मोदा भरे हुए उनके ठंढ दूद University फूल भरे हुए होते थे और परसंधा के खाड़ मीर उत्म उनको अच्छा अच्था अमधावरन के प्रसंदता के कारण उनके धन में से बहुत साय दूद निकाल भी देते थे जो गौले होते थे और बच्छरे जो भी दूद पीते थे फिर भी हर वक्त उनकी गायों के धन थे वो दूद से भरे हुए होते थे मतब यहां पर असूद को सवामें बता रहे हैं कि जुदिष्टर महाराश की दाश्य में जीव कितने सुखी थे कि समस्त जीव किस तरह से सुखी ते किस तरह से बता रहे हैं तो अनंदित होती है वहां पर सारे जीव आनंदित होते हैं इसे लिए यहां पर गवों का स्टेशन नाम दिया गया है जिस चुस्मा वरजान गावगा यानि कि गवव के सुख से अब जहां पर उड़ेती थी वहां इतना दूद बेता था कि जो वहां की गास थी थी वह हमेशा हीली रहती थी और किसी भी राज्य में सुन्दर शासन और सुख का प्रमा है वहां की सुखी गववें अगर गववें सुखी हैं तो सम Boss वो राज्य सुखी है और आज कि युग में सबसे बारी विपत्ती ये है कि गववें सुखी नहीं है ज़वों के हत्या हो रही है और बहुत बढ़ा दुरभाग लिए आज की जीवों का यह जो चाहते भी हैं गव को हच्जिया से बचाना लेकिन वो कुछ कर नहीं पाते हैं वो देख रहे हैं कि गवों के सासी सरह से अत्याजार हो रहा है लेकिन यहां पर बता रहे हैं कि अगर गवे सुखी नहीं है तो समझो कि मान हो जाती हो सुखी नहीं है अनुवाद दिखिए मारे जिद्धिष्टों के राज्य में मनुश्यों को जितना भी पानी साहिये था उतना ही पानी बादर बरसाते थे और मनुश्यों की सारी आवशक्ताओं की पूर्ती पृत्री दरी करती थी दूट से मैरे धनों वाली तथा प्रसन शित गावे अपने दूट से चरागाहों को सित करती रहती थी। तो समझो, कि बहुत ही अब यह बहुत निश्क्रश यूग आ गया है अन प्छल दूद खनिश वस्तफ इंडल आदि मान व समाज की आवशक्ता आएं हैं यह सब जीव को मनु устрой को सब की आवशक्ता होती है मनुष्य को मांच तथा मचली या लोहे के ओजार तथा यंत्र नहीं चाहिए मनुष्य को जीने के लिए क्या चाहिए अनाज चाहिए दूज चाहिए सम्झेया चाहिए इंदन चाहिए और यह सब वस्वें चाहिए ना मांच और मच्री या लोहा यह सब नहीं चाहिए जो अशकल सक्रिया में वस्तुमें बंतियां वो जीने के लिए आवशक में है जीने के लिए आवशक है वायू जीने के लिए आवशक है अनाज, फल, संत्रियां, दूद तो यहां श्रप रभपाजी बुलते हैं के महाराज यृडिशकर की शासनकार में सारे संसार में नियमित वहशा होती थी वहशा मनश्य के वश में नहीं होती है स्वर्ग का रजा, इंद्र वशा का अधिश्ठाता है और वह भगवान का दास है जब राजा तथा राजा की आधीन लोग भगवान की आध्या का पानन करते हैं तो आकास से नियमित वाषा होती है और यही वाषा का तरी पर विःद्ड प्रकार की उपजों की नियमित वरूप है अब यहां पर सब लोग क्या करते हैं वो सुछते हैं कि हम बहुत ज़्यादा फैस्ट्रीज लगाएं, बहुत ज़्यादा उन्नती हो देश की, लेकि उन्नती हो नहीं सकती है जब तक कि वहां का जो राज़ा होता है वो भगवान के आदिशों का पालन ना करें हुए किसी मनंश्य की उस खियार में नहीं होता है, और अदिश्टा ゃा कंए? इंदरदेव का प्रसnd रहुते हैं जब राजा जो है वो भगवान के आदिशों का पालन नहीं सुछते हैं अकि बहुता है तो जब भगवान प्रसnd होते हैं तो उनके दास उने के कारण अबर यह ने लिखा हुआ कि महाराज युदिष्टा इंद्रदेव को प्रसंद्र करने के लिए कोई अलग कार्य करते हैं। सब कुछ ताप तो होता था जो के एक सुखी राज्य को आवशक होता है लब लोगबाजी केते हैं तो आकाज से नियमित वैशा होती है और यहीं वैशा पित्री परिविद प्रकार की उपजों की मिनित वरूप है नियमित वैशा से नाकिवल प्रचूर धानिय तथा फर उत्पन होते हैं अपितु जब नक्षत्रों के साथ वैशा का संयूग बेठता है तो बहू मुल्य रत्म तथा मोती उत्पन होते हैं अन्नों तथा शाकों से मनुष्यों तथा पश्यों का भरा होता है और मोती गाए प्रचूर डूद देती हैं जिस से मनश्य को बल तथा जीविनी शक्ति मिलती हैं यहां शिर्ण प्रभुपाजी कितना सुन्दर बता रहे हैं कि जब वर्षा उपयुक्त नक्षत्रों के साथ वर्षा की बूंदे मिलती हैं तो जिसे सीपों में बूंदे जाती हैं तो मोती बनते हैं और दहुमुल्य रत्म उस्पन होते हैं और बारिश से क्या होता है मनुश्यों के लिए शाक और पश्यों के भरन के लिए एक वस्तु में राप्त होती हैं और गाएं जो होती हैं, उनको भी प्रचूर मात्रा में जब घास मिलता है, और फिर वो बहुत जादा दूद देती हैं, तो सारे जीवों को बल मिलता है, जीवनी शक्ती मिलती है, यदि प्रचूर मात्रा में दुग्द, अन्भल, कपास, रेशम तथा रत्म हो, तो फिर लो एतना बिगड गया है। उसका कारण क्या है क्योंके वह रजा ये समाज जो है, वो दुख भोग रहा है, उसका कारण एक ही है, क्योंकि जीव कृष्ण भाना मृत को स्विकार ने कर रहे हैं, यदि सब जीव बक्ती करना शुरू हो जाएं, कृष्ण के आदिशे पपालन करना शुरू हो जाएं, तो संसार में कहीं दुख न दिखे हैं। सिनेमा, कार, रेडियो, मान्स तथा होस्तलों के कृतिम विलास में जीवन की क्या आवश्रक्ता। क्या इस सब्ध्यता ने एक दूसरे से तथा राश्ट्रे इसकर पर लड़ते रहने के अत्रिक्त और कुछ भी दिया हैं। क्या इस सब्ध्यता ने एक व्यक्ति की सनक पर हजारों व्यक्तियों को ना रख किया, सेक्ट्रियों में तथा युद्ल सनों में बेश कर समानता तथा विश्व, बंदुत्व को बढ़ावा दिया है। जो कुछ भी आदोनिक संसार में हो रहा है। बने हम सूचते हैं कि आदोनिक संसार में इतना जादा प्रगत ही हुई हैं लेकिन अजब देखा जाए तो लिखिवन ना रख ये जीवन ही मिर रहा है उनसाब को। ये सब्यता जो सैनमा ये वेश्यालेगर और ये सब बहुत एक वस्तू एमान सोतले त्यादी इससे जीवन मनुष्यों का जीवन और वे बिगढ़ा है। शुलपरोपाजी केते हैं यहां पर कहा गया है कि गववे अपने दुग्द से सरागाओं से सिखत रहती थी। क्योंकि उनके थन दूद से बरे रहती थे और वे परम प्रमुदित रहती थी। तो फिर क्या उने खेतों में परियाप्त मात्रा में गास किलाकर प्रसन्न जीवन देताने के लिए समोचित सवरक्षा की आवशक्ता नहीं है। तो लोग अपने स्वाठ के लिए उनका वद्द क्यों करें। मनुश्य अन, फल, दूट से क्यों नहीं संतुष्ट हो लेता। क्यों उनसे हजारों करकार के व्यंजन तयार हो सकते हैं। और तो फिर इन निजबोश पश्यों का वद्द करने के लिए सारे विश्वों में कसाईकर क्यों खुले हैं। मारा युदिश्व के पाउत्र मारा या परिक्षत ने अपने विशाल राज्य का दोरा करते में देखा कि एक काला व्यक्ति गाय का वद्द कर रहा है। तो राजा ने तुरंट उसका साईको गिरुपतार करके उसे गंडिक किया। क्या राजा या कार्य दक्ष को इन बेचरे पश्चूं के दक्षण नहीं करनी चाहिए। जो अपनी दक्षण स्वयम करने में अक्षम है। क्या यह माना होता है। क्या देश के पश्चू देश्वासी नहीं है। तो फिर सूच सालिक का साईगारों में वे उनके वड़ किये जाने की अनुमति क्यों देते हैं। क्या यह सामानता यह समानता भंदुत्व तथा अहींसाची लक्षन है। अतेव सरकार के आधुने ट्रगती शीर संस्कृत स्वारोप के विपरीत महरा जुदिष्टर कासा राज्य तंत्र तथा कथि प्रजा तंत्र से सुरेश्ट हैं। जिसमें पश्वों का वज्द किया जाता है और पश्वों से लिए गिरे हुए मनुश्य को पश्वों से लिए दूसरे मनुश्य के लिए मतदान करने लिया जाता है। नहांब शिलब रहुपाजी बोलते हैं कि आज का मनुष्य तो पश्यों से लिगिरा हुआ है और वो वोग देकर एक ऐसे पश्यों तुल्य राजा को सुईकार करते हैं जो अपनी ही प्रजा को अपनी आँकों से देखते हैं मरता हुआ उनको कासाई गहों में करता हुआ देखते हैं और उसकी अनुमाथी देखते हैं तो आज का मनुष्य तो पश्यों से लिगिरा हुआ है और उनका जो राज़ था महाराजा यूदिश्टर का राज़ इस प्रकर का राज़ नहीं था वो बहुत ही सुन्द और सुनिष्टित र प्रकृति के पास परम पिता श्री कृष्ण की कृप्पा से पश्वों तथा मनुष्यों के लिए परियाप्त भोजन है। पता प्रकृति को पीज़ता है। जिसे जीवों का उस्पन संभव है। एक शाधरन माता पिता पीज़ता है अपने हैं को पाल सकते हैं और परियाप उनकी आवश्यक्त में पूरी कर सकते हैं। तो क्या भगवान, पिता भगवान और माता प्रकृति जो है, वो अपकी व्रंतान को भोजन इत्या भी नहीं देश सकते, उस सब्सक्राइब को यहां श्रुपपाजी पता रहे हैं, कि परम पिता सी कृष्न की कृपपा से पशूद अथा मनुश्यों के यह परियाप्त जिससे वे प्रकृति के मार्ग का अनुसरा कर सकें और परम पिता के इंगितों को समझ सकें, क्योंकि उनके साथ बुद्धी है, तो भगवान की इच्छा को भगवान शास्त्र में लिखा हुआ है, उस बाद को समझ सकते हैं, इस अंसामी कृतिम विलास तथा इंड़ प्र आस करने का प्रयास नहीं करना साहीं है, यह सब यह श्री लप रोग पाज जिमें समझा रहे हैं, कि जो मनुषु अधारी सारी जितने सेले हैं वह भगवान की संतान हैं। भगवान वीज दिया है, तो चूंकि मनुष्य को सबस्तिमान है, उनमें को के जानूनों से वो भगवान की इशारो को समझ सकते हैं, भगवान, शास्टरों में भगवान क्या आरेज़ देते हैं, उसको समझ सकते हैं तो शास्तर में भगवान के से बहुतिक इंड्रे-त्रप्षी की कामना नहीं करनी साहिए, बलकि यहां पर लेकिन फिर भी मनुष्चरि क्या करता है इस दुनिया में भौतिक इंद्रेतर्प्षि के लिए और अपने भौतिक इच्छाओं को ओबिजादा स्वीधायं प्राप्त करने के लिए और इंद्रियों को खुश करने के लिए लालेश करता है और जिसारी भौतिक जो तरक्ति है भहुतिक विकास के इते लिए बहुत ज़ादा पोशिश करता है राम शिला प्रभुपा जी बता रहे हैं कि मनुष्य को इन खत्रम घंग से आर्थिक विकास करने का प्रास नहीं करना चाहिए बलकि क्या करना चाहिए अपित्व मानवी सर्भयता को प्राकृतिक उत्पादन पर आशुठ जहने लेना चाहिए मनुष्य जो है फ्राकृति मनुष्य के लिए हर एक वहतु प्रधान कर सकती है यही जीव वो हौनेस्ट हो जाए अपने से अपने भगवान से तो फिर चुक्कि जुदिश्वर माराज एक नभवांसे कुछ्ण के आधिशओ अनवसार इस राज़े को सलाते थे तो हर एक जीव सुखी था क्यूंकि वाइशा भी परियाחत मातरा में हो रही थी प्रक्रती समस्ता वस्तु है परियाफ्ट मातरा में दे रही थी गुवे दूद्द दे रहे ही सब इतने जादा संतुष्ट है अब ही मैं कितने कोशिच कर रहे हैं सब लोग लेकिन क्योंगि यह बोपाजी अंते नहीं कहते हैं यह तोकूकरों शुकरों का जीवन है गी आज का मनुष्य तो कुट्टों और सुवरों की तरह जीरा है के बद इंद्रित रुप्ती जीवन का लक्ष बना के रखा है वास्तों में ये मनुष्य जो है वो इस तरह से जीने के लिए नहीं है धर्मों ही एको अधिको विशुशा धर्मा विहीनो पशुवेर समाना यदि धर्म है तो ही मनुष्य मनुष्य के लाने के योग ये है यदि धर्म नहीं है तो वो पशुवेर समाना फिर तो वो पशुव की तरह ही दीरा और धर्म क्या है? धर्म है धर्मा मतुशाक्सा-थ भगवत पहिताःत keinen जो भगवान ने कहा है उस आग्या का पानन करना धर्म है भगवान ने बागवाचीता में बताया है वो करना धर्म है और भगवाची कृष्ण ने पिर इस कल्यूप के प्राणियों को उसी धर्म को और भी सरल करें सेतने महाप्रभू के रूप में आ के बताया सेतने महाप्र बगवान के पवित्र नाम का जब कीजिए और विश्वास रखिए कि ये धर्म करने से जीव अपने जीव हैं जो भी आवशकता होगी उसको प्राप्त करेगा और जो उनके पास होगा उसकी सुरख्षा करेगा ये सब भगवान की गारंटी है हमें क्या करना है भगवान के पवित्र नाम का जब करना है इसके अतरिक तो सुखी होने की और कोई कोई तरीका नहीं है और कोई जिदी नहीं है सुखी होने की कि हम भगवान को सुखी करें केवाज भगवान को संतुष्ट करने से ही जीव संतुष्ट हो सकता है इसलिए हमें भगवान के पवित्र नाम का इजब करना चाहिए भगवान की कताओं का शवन करना चाहिए सब का बहुत बहुत दुन्योवात के तैसा चाहिएगा मेरे लिए प्राफ करना आवस्यकी देगा कि मैं अपने सेवा और साधना को अच्छे सकर शकूँ